जितने भी धाराएं लगाई गई हैं जो बंगाल पुलीस यासी आईडिय ने जो लगाई है उन में से कोई भी धारा ऐसी नहीं है जो सीधे सीधे NIA को हैंड ओवर करने की लगती है कहीं ना कहीं कवर अप पूरा चल रहा है TMC सरकार के माध्यम से और ये सब जानते हुए कि ये बहुत बड़ी घटना है ये राष्ट सुरक्षा से जुड़ी वी है उसके बावजूद भी TMC सरकार इसको ढखने की पूरी कोशिश कर रही है ये दुर्भाग्य है कि समिधान की सपत लेने के बाद भी इस प्रकार के देश के अंदर ऐसी सरकार है विस बिंगौल की और उसकी मुख मंत्री हैं जिसने बंगाल को एक आतंकियों के लिए एक सेफ हेविन बना दिया